हेलो दोस्तों स्वागत है मेरे फॉर्स्ट पर्मिंग यूट्यूब चैनल पर आज जो है मैं आप लोग को एक न्यूज बताना चाहता हूं ऐसे हम सोट बना के डाले थे लेकिन मेरा जो गिनी फॉल है वो अंडा देना सुरू कर चुका है छोटा सा एकदम क्यूट सा गोल ग सकते हो हरा चारा है धान और मूली का पत्ता है और साथ में बर्सीन गोपें वह है तो यही सब इसको खिला रहे हैं और अच्छा से ग्रोथ भी अच्छा है खर्च भी कम हुआ है पालने का कोश्ट ऑप पोडक्शन बहुत कम हुआ है और साथ में अब अंडा देना भी सुर कर दिया है और इतने अच्छे से यह बतक के साथ घूल मिलके रहता है अभी एक्चुली इतना कम गीनी फॉल हम इस लिए रखे हैं क्योंकि इसको एक्चुली पहली बार हम जब बतक खरिदने गय थैं बतक का बच्चा तो दीखा दीखा तो मतलब पहली बार हम देखे थे तो अच्छा लगा तो ट्राइब करने के लिए हम रख लिए कि चलो देखते हैं इसको पाल पाते हैं या नहीं तो बहुत ही इजी था अच्छा था सबसे कम होता है अगर आपके मार्केट में यह बिखता है तो आप इसको जरूर पालो यह बहुत कम मरता है और जैसा आपका देशी मुर्गी जो खाता है सारा कुछ खा सकता है और अराम से अपना रह सकता है आप लोग देखो बतक के साथ घुल मिलके रह रहा है लेकिन एक दूसरे को लोल मारना या ऐसा कुछ कुछ नहीं कर रहा है हलका फलका जो है जो बतक खाता है वही सेम खा रहा है हराचारा भी खा लेता है धान भी खा लेता है कोई भी मतलब इसको पालना कोई मुश्किल कम नहीं है बस आपको यह देखना है कि बस यह डरता बहुत ज़्यादा है तो जैसे कि अगर चरूर रहा है कहीं पर घूम रहा है तो उसके आसपास पुट्ता वगेरा सब ना आये तो डर के इधर उदर भाग जाता है तो उसमें इधर उदर भागने का डर रहता और यह उड़ता बहुत भयानाक है बोले तो एकदम चिडियां से भी खतरना कुड़ता है मुर्गी मुर्गी सबसे खतरना कुड़ता है चिडियां के तरह और बहुत लंबा लंबा उड़ता है और आप देखो जैसे यहां से मेरा वह आगे वाला खेत है बर्सीन रुपा हुआ है उसके बाद जो गोटा बोलते उसको तेल जिससे निकलता है उसके उसके पार चल ज अगर खुला में रखते हो तब और इतना अच्छा देखने में लगता है हम तो इसको ट्राइब करने के लिए लेकिन अच्छा खासा इसका 800 रुपया मेरे एरिया में भी प्राइस 800 रुपया केजी तो अच्छा खासा प्रोफिट देगा यह और खाने के नाम पे कुछ भी की खालेगा एक करीब आप प्ता ने में ट्रिफ सब्सक्राइबВОला बजार वाला तो आप तीन से साड़े 3 रूपया पर दे का कोस्ट आएगा इससे ज्यादा ही आएगा कम नहीं आएगा तो अब आप सोजो साड़े तीन रुपी आप पर डे खर्च करोगे और यहां पर एक से सावा रुपे में पर डे का इसका खर्च आ रहा है तो आप ही सोजो अगर तीन मेने रख रहे हो तो कितना सीधा एक तीहाई खर्च में आप पाल सकते हो यानि अगर मेरा खर सो रुपे हो रहा तो आप पॉल्ट्री फीड खिला करके एक सो तीस रुपे तीन सो रुपे तक आपका खर चाहेगा तीन गुना तो आप ही बताओ इसमें क्या अंतर है हम पॉल्ट्री फीड नहीं खिलाए हैं तो आप ही देख लो यह त्रूर बताना और में को टो कोई अंतर नहीं दिखता है और अच्छा से खाता है हरा चार चारा सारा कुछ ख़ता है कीडा Maunkoda, जो भी आस-पास मिल जाता है सब खा लेता है और इतना अच्छा से रहता है 37 से रहता है कि अगली बार जो है इसे भी इसका अंड़ा दना शुरू हो गया है तो मेरा हेचरी मसीन एमेजोन से आने वाला था लेकिन वो लोग वजन के कारण बीना डिलीवर किये ही कैंसिल कर दिया तो हम अभी दूसरा एक महराष्ट में है है वाला मसीन बनाता है उससे बात चल रहा है वहां से जैसे आएगा तो यह गिनी फॉल का भी अंड़ा जो है हम हैचिंग में डालें क्योंकि देखो हम जो पाल रहे हैं तो हमको जो मेरे दिमाग के हिसाब से लगता है कि नहीं इस टॉपिक पर बताना चाहिए किसी का भला हो सकता है जैसे मेरा खुद का एक्सप्रियेंस बताता है कि हां यह चीज हम किये तो कोई और भी यह चीज करके मुनाफ़ा कमा सकता ह तो आप लोग अपने दिमाग से कमेंट करो कि और किस किस टॉपिक पर आपको लोग को वीडियो चाहिए तो पूरा वीडियो देखने के लिए धनिवाद और प्लीस गाइस सब्सक्राइब कर देना लाल बटन जो है वो अच्छा नहीं लगता उसको ग्रे कलर करो यार जैस मत्रम